हेलो दोस्तों, वेलकम तुमें चैनल जिसका नाम है स्टोक मार्टिट सेंपियन, इस चैनल पे सिरफ मल्टी बैगर स्टोक हो उससे जड़ी हर लेटस इंफोर्मेशन आप लोग को समय पे दी जाती है इस लिए इस चैनल पे पहले बार आया है, तो इस चैनल को सब्स्राइब कर लिजे, बैल आइकन को प्रेस कर लिजे, ताकि कोई भी वीडियो आप लोगों से मिजना हो इस वीडियो में, तो दोस्तों जैसा कि आप सब लोग जानते ही है, कि केंपस कंपनी जो है, शूज बनाती है, चाहे वो रनिंग शूज हो, चाहे वोकिंग शूज हो, स्पोर्ट शूज हो, सैंडल्स, फ्लिप लोग फोर मैन, वुमेन और चिल्डरन, सभी के लिए ये बन आती है, आज दोस्तों थोड़े से इसके फंडामेंटल दिख लेते हैं, उसके बाद आप लोग को बताएंगे इसके बारे में क्या लेटेस्ट न्यूज निकल के सामने आ रही है, इसकी जो मार्किट कैपिलाइजेशन है, 11,199 करोड की है, स्टोक पी 4.7 चल रहा है, स्टोक स्पीट करके आप लोग को एक्स्टा शेर का बेनिफिट भी ये कंपनी दे सकती है, आज दोस्तों थोड़े पर प्रोफिट एंड लोग स्टेटमेंट देख लेते हैं, आज ओन मार्च 2019 से हमारे पास डाटा विलेबल है, तो मार्च 2019 में कंपनी की सेल्स हो दी थी, पांसो पिचानवे करोड जो की बढ़कर हो गई मार्च 2021 में 711 करोड, ओपरेटिंग प्रोफिट सो करोड होता था कंपनी का जो की बढ़कर हो गए 116 करोड, आई अब नेट प्रोफिट देख लेते हैं, 38 करोड कंपनी को होता था ऐस और मार्च 2019, जो की घटकर हो गया है 27 करोड एस और मार्च 2021, शेर होल्डिंग पैटरन एक पर देख लेते हैं, पर मोटर के पास 74.10% की होल्डिंग है, FIIS के पास 3.69% की होल्डिंग है, DIAIS के पास 3.77% की होल्डिंग है और पब्लिक के पास 18.44% की होल्डिंग है, आई अब अब दिखा देते हैं कि क्या निकल के आप सामने आ रही है वो आप लोग के सामने है देखिए दोस्तों मोतिलाल ओस्वाल mutual fund ने 32 लाग share campus के purchase किये है कल मोतिलाल ओस्वाल mutual fund ने 16 लाग share 360 रुपय पर share पर purchase किये है और अगले 16 लाग share जो है 364.97 पर share पर buy किये है तो दोस्तों company के fundamentals को काफी शांदार है और जो news मैंने आप लोग को बताई यह बिल्कुल positive news है बिल्कुल campus का share जो है relax तो जैसे शांदार return बना के दे सकता है future में अभी तो दो ही दिन हुए है इसको कुछ वक्त तो दीजिए इसको इतने बड़े-बड़े brokerage houses जो है इसमें अपनी holding बढ़ा रहे है तो आप लोग भी शेयर को हलके में मत लीजिए और अपने portfolio में डालिए long term portfolio में और 4-5 साल के लिए कम से कम इसको अपने holding में रखिए फिर देखिए कैसे आप लोगों को बताएगा और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे नितो ऐसी शांदार information आप लोगों से मिस हो सकती है वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए कुछ डाउट है तो कमेंट कीजिए शेर कीजिए फ्रेंड्स हो इने टिपे साथ ताकि वो लोग भी campus शेर में इन्वेस्ट करके अच्छी कासी wealth बना सके future में आप लोगों की तरह है अभी इस